हेलो दोस्तों, नमस्कार। आइए स्टार्ट करते हैं ट्वेंटी सेकेंड ऑफ नवंबर का पहला एडिटोरियल। और उससे पहले बता दूं कि ये एप्लीकेशन Ashish Classes आप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से, या फिर इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहाँ से भी आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। इस एप्लीकेशन पर बहुत सारे पेड कोर्सेज हैं, सभी के डेमो वीडियोस उपलब्ध हैं, सभी कोर्सेज के साथ में आपको पीडीएफ भी मिलेगा, तो ये एक बार आप ज़रूर से विजिट करें। साथ ही टेलीग्राम चैनल Ashish Classes, इसका नाम भी Ashish Classes है, इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहाँ से इस पर भी जुड़ जाएं। यहाँ पर आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिलेगा। साथ ही आपको संडे को मिलता है लाइफ एक्सप्रेस। अब कल का जो न्यूज़पेपर है वो प्रोवाइड करवाया जा चुका है, उसमें एक प्रैक्टिस पेपर भी शामिल किया गया है, वो ज़रूर से जाके आप देखें। तो आज का एडिटोरियल हम स्टार्ट करेंगे, उससे पहले आज के एडिटोरियल के वोकैब देख लेते हैं। सबसे पहला शब्द दे रखा है सिफ्ट। ये एक वर्ब है, अगर पार्ट ऑफ स्पीच की बात करें तो ये एक क्रिया है। सिफ्ट का मतलब क्या है? सिफ्ट से मतलब होता है फिल्टर करना, तो फिल्टर कह सकते हो, या फिर इसका मतलब एनालाइज करना हो सकता है, या फिर इसका मतलब इन्वेस्टिगेट करना हो सकता है, या स्क्रूटनाइज कर दीजिए, स्क्रूटनाइज, ठीक है, एग्जामिन करना हो सकता है। तो जांचना, परीक्षण करना, विश्लेषण करना, या आपको जो अगर वेस्ट मटेरियल है उसको बाहर निकाल दें, जो आवश्यक चीज़ें हैं अपने पास रख लें, छानना, छलनी में से छानते हैं, तो इस प्रकार के चीज़ों के लिए सिफ्ट शब्द का यूज़ करते हैं। दूसरा है turn out. Turn out phrasal verb है। टर्न आउट से क्या मतलब है? देखिए, टर्न आउट से मतलब है हैपन, घटित होना, या फिर इसे आप कह सकते हैं ट्रांसपायर, घटित होना, ट्रांसपायर कह सकते हो, हैपन कह सकते हो, या फिर इसके लिए इमर्ज या अपीयर भी यूज कर सकते हैं आप। इमर्ज या अपीयर, सामने आना, ठीक है। तीसरा है सॉलिसिट। सॉलिसिट एक वर्ब है, इसका मतलब है आस्क फॉर, मीन्स मांगना या रिक्वेस्ट करना, किसी चीज को प्राप्त करने के लिए निवेदन करना। फिर है डिस्पोजल। डिस्पोजल नाउन है, इसका मतलब है अरेंजमेंट, या फिर आप इसे कहेंगे सेटलमेंट, निस्तारण।
या फिर आप इसे कहेंगे रिमूवल। किसी चीज़ से छुटकारा पाना, किसी चीज़ को हटाने की प्रक्रिया, उसे कहा जाएगा डिस्पोजल। फिर नेक्स्ट है डिफ्लेक्ट। डिफ्लेक्ट एक वर्ब है। डिफ्लेक्ट से मतलब होता है, डिफ्लेक्ट से मतलब है एवर्ट, या फिर आप इसे कह सकते हो एवर्ट के अलावा टालना है तो इसे आप डाइवर्ट भी कह सकते हो, ठीक है, टालना। इसके बाद नेक्स्ट वर्ड आपको दे रखा है टोटेम पोल। टोटेम पोल एक नाउन है, इसका मतलब है हायरार्की। हायरार्की इसका मतलब हो गया पदानुक्रम, मतलब एक व्यवस्था होती है समाज में, सबसे नीचे फिर उसके ऊपर फिर उसके ऊपर, इस प्रकार की व्यवस्था को बोलते हैं क्या, हायरार्की। फिर नेक्स्ट शब्द दे रखा है टेक स्टॉक। टेक स्टॉक एक फ्रेज है, इसका मतलब होता है रिव्यू, पुनर्अवलोकन करना, या फिर इसे कह सकते हैं असेस, मूल्यांकन करना, ठीक है। तो ये आपका हुआ वोकैबुलरी का सेगमेंट, इसको आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब देखिए आपको दे रखा है सिफ्टिंग the pile. Pile का मतलब होता है ढेर, सिफ्ट का मतलब फिल्टर करना, या सिफ्ट का मतलब बताया मैंने आपको एनालाइज करना, एग्जामिन करना। तो एक ढेर है, बहुत सारे सिटीज़ हैं, उनमें से अलग-अलग आपने कैटेगराइज किया है कि ये शहर इस स्थिति में स्वच्छ है, ठीक है, इस कैटेगरी में ये शहर लीड कर रहा है, इसलिए इसका नाम रखा गया है सिफ्टिंग the pile. तो ढेर जो है, पाइल जो है, शहरों का ढेर जो है, उसको शिफ्ट करने की बात, उसका शिफ्ट करने का मतलब हो गया उसको एग्जामिन करना, उसको एनालाइज करना, उसका विश्लेषण करना। तो शिफ्ट यहाँ पे वर्ब का काम कर रहा है, पाइल यहाँ पे नाउन है, द डिटर्मिनर होगा, ठीक है। ज़रूर से पूरा देखना है आपको, कहीं पर भी बीच में स्किप नहीं करना है, और एंड तक, अ, जो भी चीज़ें मिले आपको वो सब नोटबुक में नोट करिए, और नेक्स्ट सेशन से पहले उन सबको रिवाइज करके उसके बाद में नेक्स्ट सेशन देखें। देखिए, in what is turning out to be a predictable sequence, in मतलब में what is turning out, what की वर्ब is है, टर्न आउट का मतलब बताया हैपन या इमर्ज या अपीयर, ये सब होते हैं। तो क्या वो चीज़ जो कि घटित हो रही है या फिर कहें कि इमर्ज हो रही है, to be a predictable sequence, किस तरीके से, एक ऐसे सीक्वेंस के रूप में जो प्रेडिक्टेबल है। प्रेडिक्टेबल का मतलब है भविष्यवाणी करने योग्य या एक्सपेक्टेड, और सीक्वेंस का मतलब है क्रम। तो जो पहले से ही लग रहा था कि भाई यही सीक्वेंस रहने वाला है, यही शहर टॉप करेगा, यही दूसरे नंबर पर आएगा, यही तीसरे नंबर पर आएगा, तो जो कुछ भी ऐसा लग रहा था तो उस चीज़ में किसमें, in the annual Swachh Survekshan awards, ये वार्षिक रूप से स्वच्छ सर्वेक्षण अवार्ड दिए जाते हैं, सबसे स्वच्छ शहर को एक पुरस्कार दिया जाता है। उसके अंदर Indore was ranked the cleanest city, Indore को रैंक किया गया, पैसिव है, द क्लीनेस्ट सिटी सबसे साफ शहर के रूप में फॉर द फिफ्थ ईयर, और ऐसा पिच-, ये पांचवी बार ऐसा हुआ है। फॉलोड बाई, और इसके पीछे पीछे कौन थे, सूरत और विजयवाड़ा का नंबर आता है, दूसरे पर सूरत, तीसरे पर विजयवाड़ा। तो यहाँ पे व्हाट की वर्ब तो इज है, इंदौर की वर्ब वॉज रैंक्ड है, वॉज रैंक्ड यहाँ पे पैसिव है। टर्न आउट का मतलब इमर्ज होना है, टर्न आउट का मतलब अपीयर होना है, हैपन होना है। प्रेडिक्टेबल एडजेक्टिव है क्योंकि एबल शब्द से एंड होने वाले जो वर्ड्स होते हैं, एबल एक सफिक्स है, इससे जो एंड होंगे वो एडजेक्टिव्स कहलाते हैं। सीक्वेंस यहाँ पे नाउन है, ठीक है, और बाकी इसमें कुछ खास नहीं था। Chhattisgarh was the cleanest state. अब बात करें राज्यों के तो शहरों की बात की, राज्यों में छत्तीसगढ़ सबसे ज़्यादा साफ राज्य घोषित किया गया और ऐसा तीसरी बार हुआ है। In the category of states with more than 100 urban local bodies, किस कैटेगरी में? ये कैटेगरी थी कि वो राज्य जिसके अंदर 100 अर्बन लोकल बॉडीज, मतलब शहरी स्थानीय निकाय जिनमें 100 या 100 से अधिक हों, उन कैट-, उनकी कैटेगरी में सबसे साफ, अ, राज्य के रूप में नाम लिया गया छत्तीसगढ़ का। छत्तीसगढ़ की वह वॉज है। क्लीनेस्ट यहाँ पे डिग्री सुपरलेटिव है और जहाँ डिग्री सुपरलेटिव आती है एडजेक्टिव की वहाँ पे द लगता है, तो द का प्रयोग दे रखा है, ठीक है। मोर के साथ में देन क्योंकि डिग्री कंपैरेटिव है। फिर कह रहा है prime minister Narendra Modi constituency, constituency का मतलब होता है निर्वाचन क्षेत्र, तो जहां से माननीय प्रधानमंत्री जी ने चुनाव लड़ा था तो उस निर्वाचन क्षेत्र की बात, उसका नाम वाराणसी है। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का निर्वाचन क्षेत्र वाराणसी जो है इसने जीता, तो निर्वाचन क्षेत्र के लिए वन, विन की सेकेंड फॉर्म क्या जीता, for the cleanest Ganga city, इसको सबसे साफ गंगा शहर घोषित किया गया, ठीक है। द ऑर्गेनाइजर, तो जो इस अवार्ड को, इस पूरे एनुअल जो सर्वेक्षण अवार्ड होता है, इसका जो ऑर्गेनाइजर है, जो इसको ऑर्गेनाइज करता है, कौन ऑर्गेनाइज करता है, the ministry of housing and urban affairs, ये मंत्रालय जो हाउसिंग और अर्बन अफेयर्स देखता है, शहरी मामले देखता है, है ना। तो उन, ये जो मिनिस्ट्री है, इस ऑर्गेनाइजर ने क्या किया, सर्वे किया, कितने शहरों का, 4320 शहरों का, और लगभग कितने दिन तक किया गया, ये एक महीने तक सर्वेक्षण किया गया। और उसके बाद देखिए क्या दे रखा है, फिर ये कह रहा है कि भाई एक महीने तक इसका सर्वे किया गया 4320 शहरों का। और उसके बाद देखो सॉलिसिटेड, सॉलिसिट का मतलब होता मांगना, और फिर मांगा गया, फीडबैक मांगा गया फ्रॉम 4.2 करोड़ पीपल, 4.2 करोड़ पीपल से, ठीक है, लोगों से। तो सॉलिसिटेड जो है वो इसी की वर्ब है, सर्वे भी इसी की वर्ब है, ऑर्गेनाइजर सब्जेक्ट था, इसकी वर्ब ये भी है और ये भी है। सॉलिसिट का आस्क फॉर या रिक्वेस्ट मैंने बताया था, ठीक है।
नेक्स्ट पे आइए, द मैट्रिक्स। मैट्रिक्स का मतलब होता है मेजरमेंट, मतलब आप मापते किस तरीके से हो, मेजरमेंट का एक तरीका क्या है, आपने कैसे सर्वेक्षण जो किया, कैसे आपने इंदौर को पहले रैंक पे रखा, किस, किस लिहाज से आपने ये जो स्टेट है छत्तीसगढ़ को टॉप पर रखा है ना। तो ये जो मैट्रिक्स है, तो मैट्रिक्स शहरों का बात कर रहा है, मैट्रिक्स वर। अब किस लिहाज से क्या मापदंड रहे होंगे, तो वो था गार्बेज डिस्पोजल। गार्बेज का मतलब कचरा होता है, डिस्पोजल का रिमूवल बताया मैंने या सेटलमेंट बताया, कैसे आप कचरे का निस्तारण करते हैं, कैसे आप कचरे को हटाते हैं, है ना, ये रखा गया। ओपन डेफिकेशन फ्री रेटिंग्स, खुले में शौच, डेफिकेशन शौच को बोलते हैं, फ्री रेटिंग मतलब खुले में शौच मुक्त जो शहर है उसकी रेटिंग दी गई। Functionality and maintenance of community toilets, functionality मतलब ऑपरेशन कि कैसे काम करता है, ठीक है, मेंटेनेंस मरम्मत वगैरह कम्युनिटी टॉयलेट्स की। तो ये <coughs> वो शौचालय हैं जो एक कम्युनि-, कम्युनिटी विशेष के लिए एक सार्वजनिक शौचालय जिसको कह सकते हो, है ना, ये उनकी बात कर रहा है। And safe management of faecal sludge, faecal sludge solid और लिक्विड वेस्ट को बोलते हैं। सॉलिड और लिक्विड वेस्ट जो सेप्टिकल टैंक में होता है, पाइपलाइंस के अंदर फंसा होता है, उसका कैसे मैनेजमेंट किया। तो ये कुछ मैट्रिक्स थे, ये कुछ मेजरमेंट के तरीके थे जिनसे आपने इन शहरों का, ये जो, ये जो ऑर्गेनाइजर था, मिनिस्ट्री थी हाउसिंग और अर्बन डेवलपमेंट की, इसने इस हिसाब से, इन लिहाज से या इन तर-, इन पॉइंट्स के हिसाब से ये रैंकिंग तैयार की है, ठीक है। तो काम की बात थी मैट्रिक्स। मैट्रिक्स का मतलब है मेजरमेंट का तरीका। मैट्रिक्स प्लूरल है तो इसकी वर्ब वर, वर है। डिस्पोजल का मतलब रिमूवल है, बाकी कुछ खास नहीं था। The Survekshan awards have a wide range of categories. Survekshan award जो हैं, अब ये इसकी वर्ब आ गई, a wide range of categories. इनकी जो कैटेगरीज है सर्वेक्षण अवार्ड्स की, ये काफ़ी बड़े रेंज की कैटेगरीज हैं, काफ़ी बड़े स्तर की कैटेगरीज हैं, बहुत सारी कैटेगरीज में डिवाइडेड हैं। दैट, दैट यहाँ पे किसके लिए आ रहा है, इस रेंज के लिए। ये जो रेंज है ये सेग्रीगेट करती है। सेग्रीगेट का मतलब होता है सेपरेट करना। ये रेंज सेपरेट करती है किसको, शहरों को, बेस्ड ऑन देयर पॉपुलेशन, किस आधार पर, उनकी जनसंख्या के बेसिस पर। ये जो कैटेगरी, अ, अ, वाइड रेंज है कैटेगरीज की, ये शहरों को उनकी जनसंख्या के आधार पर सेग्रीगेट करती है। सर्वेक्षण अवार्ड सब्जेक्ट था, है वर्ब है। दैट रिलेटिव प्रोनाउन है, वाइड रेंज के लिए है, वर्ब इसकी सेग्रीगेट्स है। बेस्ड के साथ में लगाते हैं ऑन। देयर इसलिए लग रहा है क्योंकि यहाँ पे आपने सिटीज देखा है, सिटीज प्लूरल है, इस कारण से देयर पजेसिव एडजेक्टिव प्लूरल है। पजेसिव एडजेक्टिव के बाद में नाउन लाता है, तो ये पॉपुलेशन यहाँ पे नाउन है, ठीक है। While they attempt to capture the diversity of urban agglomeration, on the other, it is hard to deflect criticism.
तो कह रहे हैं यद्यपि, अब वाइल से जब दो क्लोज हों तो दोनों अलग-अलग बातें करेंगे, ठीक है, दोनों विरोधाभासी बातें करेंगे। तो यद्यपि वे प्रयास करते हैं किस चीज़ का, कैप्चर करने का, कैप्चर का मतलब प्राप्त करना मान लो, पकड़ना मान लो। The diversity of urban agglomeration, urban मतलब शहरी, अर्बन एग्लोमरेशन, वैसे एग्लोमरेशन जो होता है वो समूह को बोलते हैं, वो पाइल को बोलते हैं, ठीक है, वो क्लस्टर को बोलते हैं। लेकिन अर्बन एग्लोमरेशन जो एक टर्म है इसका मतलब होता है कि भी कितना बिल्टअप एरिया है शहर में, टाउन जो है, टाउन किस प्र-, प्रकार से प्लान किए गए हैं, कितना बिल्टअप एरिया है, कितना मतलब, अ, कह सकते हो कितने भवन वगैरह बनाए गए हैं, उसको बोलते हैं अर्बन एग्लोमरेशन। डाइवर्सिटी का मतलब होता है भिन्नता, ठीक है। तो कह रहा है कि while they attempt to capture the diversity of urban agglomeration on the other, तो यद्यपि उनका प्रयास होता है किस चीज़ का, अर्बन एग्लोमरेशन की डाइवर्सिटी को कैप्चर करने का, ऑन द अदर किस पर, दूसरे पर, ठीक है। एक्चुअल में क्या होता है कि कौन सा शहर कितने लि-, कितने सही लिहाज से बिल्टअप किया गया है, उस हिसाब से ये क्या करते हैं, कैप्चर करते हैं आंकड़ों को। फिर भी it is hard to deflect criticism, बड़ा मुश्किल है कि आप आलोचना को एवर्ट कर दो। डिफ्लेक्ट का मतलब बताया था एवर्ट करना, डाइवर्ट करना, फिर भी बड़ा मुश्किल है कि आप आलोचनाओं से नहीं बच सकते हैं। दे की वर्ब है वो अटेम्प्ट है, इट की वर्ब है वो इज है। केवल इस वर्ड का मतलब जो है वो है क्लस्टर, पाइल, समूह को बोल सकते हैं, एग्लोमरेशन। डिफ्लेक्ट है इसका मतलब डाइवर्ट या एवर्ट बताया था, ठीक है। आगे देखिए एवरी स्टेट, अब ये जो कॉलन लगा के बताया है इसने कि ये किस क्रिटिसिज्म की बात कर रहा है या किसकी बात कर रहा है, वर्णन कर रहा है। Every state has, has at least a few participants, हर एक राज्य में कम से कम कुछ भागीदार तो हैं। Who will top one category और द अदर, जो कि हालाँकि पार्टिसिपेंट्स यहाँ पे है तो राज्य ही, मतलब राज्य हैं तो शहर हैं, शहर के लिए आना चाहिए विच, लेकिन इसने क्या कर रखा है, इसने इसको पार्टिसिपेंट करना मतलब पार्टिसिपेट करना शहरों के तो वश में नहीं है भाई, जो नॉन लिविंग थिंग्स हैं वो थोड़ी ना पार्टिसिपेट करेंगे, लेकिन इसने क्या किया, पर्सोनिफाई कर दिया इसको, मानवीयकरण बोलते हैं इसको। तो जब आप ऐसे कुछ शब्दों का प्रयोग करते हैं जो कि इंसान कर सकते हो, लिविंग ऑब्जेक्ट्स ही कर सकते हो, तो उसे आप पर्सोनिफिकेशन कहते हैं। पर्सोनिफिकेशन आते ही फिर ये इंसान की तरह ही हमें जैसे ही और शी के लिए आप यूज़ करते हो वही चीज़ें यूज़ करनी है, इस कारण से हु लगा रखा है। तो हर एक राज्य जो है उसमें कम से कम कुछ पार्टिसिपेंट्स हैं। ये अ फ्यू जो है इसके साथ में नाउन प्लूरल आती है, ध्यान रखिए, तो पार्टिसिपेंट्स आ रहे हैं। Who will top one category और द अदर, जो कि या तो किसी एक कैटेगरी को टॉप करेंगे या किसी दूसरी कैटेगरी को टॉप करेंगे। Thus making the process a giant appeasement scheme, इस प्रकार से इस प्रोसेस को ये बना देंगे। जाइंट का मतलब होता है ह्यूज, बहुत बड़ी। अपीजमेंट एक्चुअल में क्या होता है, अपीजमेंट मतलब खुश करने का प्रोसेस, भी किसी को नाराज़ नहीं करना है, सभी को खुश रखना है। ये एक आलोचना वाला पॉइंट है कि आप सभी को खुश कैसे कर सकते हो। आपने रैंकिंग कुछ तैयारी ऐसे की है कि भाई ठीक है, इस कैटेगरी में ये टॉप कर रहा है, इस कैटेगरी में ये टॉप कर रहा है, तो आप सबको खुश करने का प्रयास कर रहे हो, ठीक है। अपीजमेंट का मतलब पैसिफिकेशन कह सकते हो, पैसिफाई करने का प्रोसेस कह सकते हो। Along with category such as states with over 100 urban local bodies. Along with का मतलब होता है साथ साथ में। किस कैटेगरीज में? एक कैटेगरी सच एज, उदाहरण देने के लिए यूज करते हैं, जैसे कि, जैसे कि मान लो ऐसे राज्यों की बात कर रहे हो जिसमें 100 local bodies, urban local bodies से ज़्यादा हैं, जहां स्थानीय निकायों की संख्या 100 से अधिक है। इस कैटेगरी की अगर बात करें तो इसके साथ साथ where Maharashtra and Madhya Pradesh were ranked second and third, तो जहां पर 100 से ज़्यादा अर्बन लोकल बॉडीज है, टॉप किसने किया? छत्तीसगढ़ ने। सेकंड और थर्ड पे कौन आया? सेकंड पे महाराष्ट्र, थर्ड पे कौन आया? मध्य प्रदेश। अब महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश है, इसकी वर्ब देखो वर रैंक्ड है, ये पैसिव और है। महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश जो है ये पैसिव वॉइस में दे रखा है, आपका ये सब्जेक्ट बन गया, ये इसकी वर्ब आ गई, पैसिव दे रखा है। फिर कह रहा है कि रेस्पेक्टिवली क्रमशः, क्रमशः मतलब महाराष्ट्र सेकंड पे, मध्य प्रदेश थर्ड पर। There was also a top ranker for state with less than 100 ULBs, जहां पे अर्बन लोकल बॉडीज की संख्या 100 से कम है, ठीक है, लेस देन मोर देन का ऑपोजिट हो गया, लेस डिग्री कंपैरेटिव लिटिल की, मोर डिग्री कंपैरेटिव होती है किसकी? मच की। तो ये कह रहा है ये कम जिनमें, अ, अर्बन लोकल बॉडी संख्या 100 से कम है। फिर झारखंड वो जस्ट द क्लीनेस्ट, अब इसमें झारखंड को सबसे ज़्यादा क्लीन माना गया, सबसे साफ माना गया, ठीक है। अब यहाँ तक की अगर बात करें तो Maharashtra Madhya Pradesh subject, were ranked इसका वर्ब, और टॉप रैंकर यहाँ पे दे रखा है तो इसकी वर्ब यहाँ पे वॉज, ये पीछे इसलिए आ रही है क्योंकि देयर से स्टार्ट है और देयर से स्टार्ट होने पर हमें लगाना पड़ता है क्या? इन्वर्जन। इन्वर्जन मतलब क्रिया है वो सब्जेक्ट से पहले आती है। फिर झारखंड सब्जेक्ट हो गया आपका, और झारखंड की वर्ब है वो वॉज जज्ड है, क्लीनेस्ट है, डिग्री सुपरलेटिव है, इस कारण से द का प्रयोग है। आगे देखो, then there was a category, ये बता रहा है कि अपीजमेंट प्रोसेस कैसे है, कैसे आपने सबको खुश रखने का प्रयास किया, हर राज्य का नाम आपने ले ही दिया किसी न किसी लिहाज से, कि किसी न किसी कैटेगरी में कोई ना कोई राज्य लीड करता नजर आएगा। Then there was a category, फिर एक कैटेगरी बनाई गई फॉर अ गंगा सिटी, किसके लिए? गंगा शहर, जहां से गंगा नदी गुजरती है। And separate population wise categories, और फिर अलग-अलग पॉपुलेशन वाइज कैटेगरी बना दी कि इसकी जनसंख्या के हिसाब से कम जनसंख्या, अधिक जनसंख्या, ऐसे हिसाब से भी आपने कैटेगरी बना दी। तो अ कैटेगरी के वर्ब है ये वॉज है। अब देखो यहाँ पे देयर से स्टार्ट है, देन तो यहाँ पे एक एडवर्ब मानिए, ठीक है, देयर से स्टार्ट है तो एन, ये आपका इन्वर्जन हो गया, कैटेगरी की वर्ब वॉज है।
This year there was a novel Prerak D'Or Samman. तो क्या कह रहा है, कह रहा है कि इस साल एक नया, नोवेल मतलब नया, अब कह रहा है कि प्रेरक दौर सम्मान भी था, ठीक है, मतलब कह सकते हो कि भी कौन किससे प्रेरित हो सकते हो, ऐसा सम्मान भी रखा गया। अब ये इस सम्मान के लिए ये वर्ब दे रखी है was, that saw, that relative pronoun है, इस सम्मान के लिए आ रहा है। That saw Indore, Surat, Navi Mumbai, New Delhi municipal council and Tirupati categorised as Divya platinum. अब इसमें क्या देखा गया, इसमें देखा गया कि इंदौर है, सूरत है, नवी मुंबई है, न्यू दिल्ली है, म्युनिसिपल काउंसिल जो है इनकी, और तिरुपति जो है, इनको कैटेगराइज किया गया दिव्य प्लेटिनम के रूप में। इनको कहा गया कि ये दिव्य प्लेटिनम है, इस कैटेगरी में इनको नाम दिया गया। दे वर असेस्ड, दे की वह वर है, वर असेस्ड है, पैसिव है। असेस का मतलब पुनर्मूल्यांकन करना या इवेल्युएट करना होता है। असेस का मतलब क्या है, इवेल्युएट करना, E V A L U A T E. तो they were assessed for solid waste management. इनको असेस किया गया किस रूप में, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के लिए, कि आपने सॉलिड वेस्ट का निस्तारण अच्छे से किया है, इसकी व्यवस्था अच्छे से की है। अनसरप्राइजिंगली इसमें कोई अचंभे की बात नहीं है, एडवर्ब है साहब, क्योंकि एल वाई से एंड हो रहा है और एडवर्ब किसी सेंटेंस को ओपन कर सकता है, सेंटेंस के स्टार्ट में आ सकता है। तो इस बात में कोई सरप्राइज नहीं है कि these were entities, कि ये कुछ निकाय थे that had already topped ranks in other categories. Entities निकाय, संगठन है ना, ऑर्गेनाइजेशन, तो ये शहरों की बात कर रहा है। तो ये कुछ शहर थे, दीज की वह वर है, दीज यहाँ पे डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन है। अगर दीज के बाद आपको नाउन मिलता तो इसे हम कहते हैं डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव। जब नाउन नहीं मिलता है दिस, दैट, दीज और दोज के बाद, तो इसे कहा जाता है डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन। तो इसमें कोई अचंभे की बात नहीं है कि ये कुछ शहर ऐसे थे दैट एंटिटीज के लिए आ रहा रिलेटिव प्रोनाउन है, जिनको कि ऑलरेडी, जिन्होंने ऑलरेडी टॉप कर लिया रैंक्स में किसी न किसी अन्य कैटेगरी में। अदर के साथ में नाउन लगता है, वो प्लूरल लगता है। द अदर हो तो बात अलग है, वरना अदर के साथ में तो नाउन प्लूरल ही आएगा। Rating, ranking serve two broad purposes. Broad का मतलब बड़े स्तर के, है ना, तो रैंकिंग्स जो हैं, सर्व का मतलब फुलफिल करना है, यहाँ पे पूरा करना। तो रैंकिंग्स दो बड़े उद्देश्य पूरा करती है, कौन कौन से? एक तो ये कि publicity boost and recognition for the other winners. तो एक तो यह पब्लिसिटी बूस्ट होता है, है ना, पब्लिसिटी हो जाती है शहर की। दूसरा recognition for the other winners, जो अन्य जो विनर्स है, विजेता है, उनकी भी, उनको भी पहचान मिलती है। But also motivation to climb higher on the totem pole. दूसरा काम ये भी है कि अभिप्रेरणा मिलती है, प्रेरित होते हैं राज्य कि वो इस पदानुक्रम में, इस हायरार्की के अंदर, इस टोटेम पोल में ऊपर से ऊपर जाएं, ठीक है, कंपटीशन जनरेट होता है इससे। टोटेम पोल का मतलब होता है हायरार्की, पदानुक्रम। रैंकिंग्स की वर्ब है वो सर्व है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म जो होती है वो प्लूरल होती है, ठीक है। आगे देखिए, Though the number of cities surveyed has increased, यद्यपि दो से स्टार्ट है तो देखो बीच में या तो यट मिलेगा या स्टिल मिलेगा या कॉमा मिलेगा, यहाँ कॉमा आ रखा है, विरोधाभासी वाक्यों के लिए आता है। ये ठीक वही फंक्शन में आता है जो वाइल करता है, वाइल भी दो क्लोज को जो कनेक्ट करेगा, दोनों को विरोधाभासी स्टेटमेंट डिनोट करने के लिए यूज किया जाएगा। ठीक उसी तरीके से दो का प्रयोग आप करोगे तो भी आपको एडवर्सेटिव कंजंक्शन है ये, इसके साथ भी आपको दूसरा जो क्लोज मिलेगा पहले का विरोध करता नजर आएगा। तो कह रहा है यद्यपि जो नंबर ऑफ सिटीज है, कौन से शहर, ये इसकी, इसका एडजेक्टिव है, वो शहर जिनको सर्वे किया गया। ऐसे जब एडजेक्टिव नाउन के बाद लग, लग जाता है तो उसे कहा जाता है क्या, उसे कहा जाता है पोस्ट पोज्ड एडजेक्टिव। ठीक है, तो यद्यपि जो संख्या है शहरों की, कौन से शहर जिनको सर्वे किया गया, ये संख्या, अब ये नंबर निश्चित है, देखो द लगा रखा है, द नंबर अगर होता है तो सिंगुलर वर्ब आती है, तो ये हैज, हैज इंक्रीज्ड, हैज के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है। तो यद्यपि जो शहरों की संख्या है जिनको सर्वे किया गया वो बढ़ चुकी है, कब से, since the first edition of the survey in 2016, जब 2016 में पहली बार सर्वे हुआ था, पहला जो संस्करण जारी किया गया था, उस समय से लेकर अब तक शहरों की संख्या जो है, सर्वे किए गए शहरों की संख्या बढ़ चुकी है। इट अपीयर्स, फिर भी, अब ये विरोधाभासी वाक्य तो ऐसे ही पढ़ना पड़ेगा, फिर भी ऐसा लगता है दैट द सेम सिटीज, कि समा वही शहर, कौन कौन से, इंदौर, सूरत उदाहरण के लिए, कीप टॉपिंग द लिस्ट, वो लगातार लिस्ट को टॉप करते रहते हैं। ठीक है, यद्यपि सर्वे करने वाले शहरों की संख्या तो बढ़ चुकी है, 2016 में पहली बार आपने ये काम चालू किया था सर्वेक्षण अवार्ड देने का, तब से लेकर अब तक आप शहरों के सर्वे करने की संख्या जो है, जिन शहरों का सर्वे हो रहा है उनकी संख्या बढ़ा रहे हो, लेकिन फिर भी ऐसा लगता है कि वही शहर इंदौर, सूरत टॉप करते आए हैं इस लिस्ट को। कीप के साथ जब वर्ब लगाते हो तो आईएनजी लगता है, इसका मतलब होता है कोई भी काम को कंटिन्यू करना। ठीक है, 6 years, uh, is a good time to take stock of. Take stock of का मतलब बताया था, टेक स्टॉक असेस करना है, बताया था ना, मूल्यांकन करना, रिव्यू करना, अवलोकन करना, ये सब। तो 6 साल जो होते हैं वो एक अच्छा समय है कि आप रिव्यू कर सकते हो कि what the ranking programme intends to achieve. क्या चीज़ रिव्यू कर सकते हो कि जो आपने रैंकिंग प्रोग्राम शुरू किया है उसका इरादा क्या है अचीव करने का, क्या प्राप्त करना चाहते हो इस प्रोग्राम के माध्यम से। अब ये पूछा है क्वेश्चन कॉलन लगा के कि इज इट मोटिवेटिंग सिटीज, क्या ये उद्देश्य है कि आप शहरों को मोटिवेट करना चाहते हो to significantly allocate resources towards improving sanitation. किस लिए कि क्या आप मोटिवेट करना चाहते हो शहरों को कि वो बड़े स्तर पर, सिग्निफिकेंटली कंसिडरेबली बड़े स्तर पर एलोकेट करे। एलोकेट का मतलब आवंटन करना, बांटना, डिस्ट्रीब्यूट करना। रिसोर्सेज संसाधन, किस लिए, सैनिटेशन को इंप्रूव करने के लिए, स्वच्छता को सुधार करने के लिए। ठीक है, क्या ये उद्देश्य है। इट की वर्ब है यहाँ पे। द रैंकिंग प्रोग्राम <clears throat> इसकी वर्ब इंटेंट्स है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में ऐसा तो ये सिंगुलर है।
आर क्लीनर सिटीज क्लीनर, क्या जो साफ शहर हैं वो और साफ हो रहे हैं? अब ये आर है वो सिटीज के लिए है, तो क्या जो साफ शहर हैं वो और साफ हो रहे हैं, प्रश्न पूछा है भाई, इसलिए वर्ब को सब्जेक्ट से पहले लगाया गया है। बिकॉज क्योंकि they are better positioned to access state funds, कि इसलिए तो नहीं कि कहीं उनकी स्थिति अच्छी है कि उनको स्टेट फंड आसानी से मिल जाता है, ठीक है, राज्य जो है जो फंड देता है वितरित करता है, कुछ शहर कभी अच्छी स्थिति में हो जिनको फंडिंग आसानी से हो जाती है। तो क्या साफ शहर साफ इसलिए हैं क्योंकि उनको फंडिंग जो है आसानी से मिल जाती है, and thus able to pull further away from other cities, और इसी कारण से वो समर्थ हो पाते हैं। फर्दर का मतलब आगे, पुल अवे का मतलब, पुल अवे का मतलब गो अहेड, या फिर रैंक बेटर, है ना, दूसरों से अधिक अच्छी रैंकिंग होना। तो कहीं ऐसा तो नहीं है कि इसी कारण से उनकी रैंकिंग अच्छी होती है। डू स्टेट्स फोकस, अगला प्रश्न देखो, क्या स्टेट्स जो है फोकस करते हैं अपने एनर्जी और फंड्स पर? फोकस के बाद में ऑन लगना चाहिए यहाँ पे, ठीक है। क्या श-, राज्य जो हैं वो फोकस करते हैं अपनी एनर्जीज और फंड्स पर, किस चीज़ के लिए? In keeping some cities clean, कुछ शहरों को साफ रखने के लिए। टू अवेल, अवेल का मतलब होता है मेक अवेलेबल, अवेल का मतलब होता है मेक अवेलेबल, या फिर यूं कह दो, अ, टेक बेनिफिट, अवेल का मतलब लाभ उठाना मान लो, टेक बेनिफिट, ठीक है। तो क्या शहर फोकस करते हैं अपने एनर्जी और फंड पर? एनर्जी मतलब प्रयास, है ना, वैसे ऊर्जा होता है लेकिन मेहनत, और फंड्स पर किस चीज़ के लिए? कुछ शहरों को साफ रखने के लिए, ताकि क्या प्राप्त कर सकें, रैंक प्राप्त कर सकें। किस चीज़ में? In any of the wide number of categories, बहुत सारी संख्या है, वाइड नंबर ऑफ कैटेगरीज है, उनमें से किसी न किसी में रैंक प्राप्त कर सकें। रिड्यूसिंग ए मैट्रिक, तो रिड्यूस करना, कम करना, मैट्रिक मेजरमेंट, मेजरमेंट का तरीका। एज कॉम्प्लेक्स एज सैनिटेशन, अब एज एज के बीच में डिग्री कौन सी आती है? पॉजिटिव। और याद रखें सो एज अगर लगाते हैं तो सो एज कभी तभी लगता है जब नेगेटिव सेंटेंस हो, वरना सो एज का प्रयोग हम नहीं कर सकते हैं। तो कह रहा है कि रिड्यूसिंग, ये जेरेंड है भाई, जब I N G form subject बनती है तो उसे कहा जाता है जेरेंड, इसे आम बोलचाल की भाषा में कहा जाता है वर्बल नाउन। तो क्या एक मैट्रिक, जैसे कि सैनिटेशन और क्लीनलीनेस की बात आप कर रहे हो, इसको रिड्यूस करना, रिड्यूस करना कहाँ तक? ब्लंट रैंकिंग, ब्लंट का मतलब यहाँ डल से है, ब्लंट एक तो होता है जो साफ साफ बोल दे, मुंह पर बोल दे, फोर्थ राइट बोल सकते हैं, फ्रैंक बोल सकते हैं, यहाँ पे इसका मतलब डल है कि केवल आप रैंकिंग दो उसको, ठीक है। मतलब आप ये जो कॉम्प्लेक्स मुद्दा है सैनिटेशन क्लीनलीनेस, स्वच्छता वाला मुद्दा है, बहुत जटिल मुद्दा है, इसको आप कम करके केवल रैंकिंग्स तक सीमित करना चाहते हो, तो क्या ये चीज़ है? Can often induce a false sense of progress.
ये जो चीज़ है ये अक्सर इंड्यूस का मतलब स्पर करना, प्रेरित करना, तो इससे तो क्या होगा, फॉल्स सेंस ऑफ प्रोग्रेस आ सकता है कि प्रगति हो रही है, ऐसा आपको गलत फीलिंग आने लग जाएगी, फॉल्स सेंस आने लग जाएगा। Both at the regional level and the centre, तो दोनों लेवल पर बोथ के साथ में एंड लगता है। बोथ एक अफर्मेटिव वर्ड है, असर्टिव वर्ड है, इसके साथ में नोट कभी नहीं लगता है। जिस वाक्य में नोट होता है वहाँ बोथ कभी नहीं आता, और बोथ के साथ में कंजंक्शन एंड आता है, ठीक है। तो दोनों लेवल पर, क्षेत्रीय स्तर पर भी और केंद्र स्तर पर भी, there should be more qualitative analysis. क्या कह रहा है, होना चाहिए, क्या होना चाहिए, अधिक गुणवत्तापूर्ण एनालिसिस होना चाहिए, क्वालिटेटिव एनालिसिस होना चाहिए। ये देयर से स्टार्ट है तो शुड बी का प्रयोग है, इस क्वालिटेटिव एनालिसिस को देखकर है, ठीक है, क्वालिटेटिव एनालिसिस से पहले है। तो होना चाहिए क्या, ऐसा विश्लेषण किस चीज़ का, और whether India cities are getting cleaner, कि क्या भारतीय शहर जो है वो साफ हो रहे हैं, इन द एग्रीगेट। एग्रीगेट का मतलब कुल मिलाकर, ठीक है। ये पहले साल जैसे एग्रीगेट का स्कोर आता है ना ग्रेजुएशन में, जैसे हमने बीए किया, बीएससी किया, बीकॉम किया, तो तीनों सालों का मिला के औसतन ओ, जो पूरा टोटल जो स्कोर आपका है वैसे एवरेज स्कोर। तो कह रहे हैं <clears throat> दोनों लेवल पर, क्षेत्रीय स्तर, रीजनल एडजेक्टिव होता है भाई, लेवल नाउन है, क्षेत्रीय स्तर पर हो या केंद्र स्तर पर हो, अधिक गुणवत्तापूर्ण एनालिसिस होना चाहिए। किस चीज़ का, कि क्या भारतीय शहर जो हैं वो अधिक साफ हो रहे हैं एग्रीगेट तौर पर कुल मिलाकर, ठीक है, या फिर नंबर्स आर हाइडिंग इनिक्विटी, या फिर जो आंकड़े हैं वो छिपा रहे हैं किस चीज़ को, इनिक्विटी को। इनिक्विटी का मतलब क्या होता है, असमानता। नीचे देखो क्या लिखा हुआ है, हाइडिंग इनिक्विटी। इनिक्विटी का मतलब होता है असमानता। क्या ये असमानता को छिपा रहे हैं, ऐसा है क्या, ठीक है। वेदर के साथ और लगता है, ये ध्यान रखिए, ये और लग रहा है। तो ये था हमारे आज के इस एडिटोरियल में। अब हम मिलेंगे कल एक नए सेशन के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू वेरी मच।